गीता में भी तो लिखा है, कर्म कर, फल की चिंता मत।
<laughs> और सर जब उससे आगे नाइन्थ क्लास में आता है तो एक बार में नहीं दस बार में एक चीज सीखता है। पता नहीं टेंथ के बाद ऐसा क्या हो जाता है, उसे लगता है एक ही
हाँ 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 हाँ
तुरंत सीखने की हो जाता
बार में हम सीख जाएँगे।
एक ही बार में हम सीख लेंगे, अदरवाइज वो सीखना सीखना नहीं है।
यस।
जीवन में अगर आप आज जैसे जहाँ पे हम बैठे हैं, हम लोग चीजें बैठ के देखते हैं तो हमको लगता है यार ये नहीं तो हम वो भी कर सकते थे, ये नहीं तो हम वो भी कर सकते थे।
इंसान बने तो हमारे पास कुछ ना कुछ ऑप्शन होगा लाइफ में।
और जैसे स्टीव जॉब्स ने कहा है, आप जानते हो कि स्टीव जॉब्स कौन है? स्टे हंग्री स्टे फुलिश। आराम से जितना आप पढ़ सकते हो उतना पढ़ाई करो, जितना बचपन अपना आप मेंटेन कर सकते हो उतना बचपन मेंटेन करो। हेलो बच्चों, संकल्प भारत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है सिद्धार्थ मिश्रा, आपका एमएसएम सर, और आज उन बच्चों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जैसे मेरे साथ बैठे हुए हैं एसीपी सर और आदित्य आनंद सर। तो आज बच्चों हम लोग जो बच्चे स्कूल के साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं और साथ में स्कूल के बाद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, उनके बारे में आज ढेर सारी बातें होने वाली हैं। कैसे आप अपने कॉम्पिटिशन को एकदम भौकाल बना सकते हो, कैसे आप तैयारी कर सकते हो, क्या-क्या चीजें आप कर सकते हो। तो बच्चों सबसे पहले जो सवाल हम लोग सर से पूछने वाले हैं वो ये है, जैसे कि सर हमारे बच्चे हैं, शुरू में जब ये तैयारी करते हैं इनका जो जोश होता है वो एकदम सातवें आसमान पे होता है, और धीरे-धीरे क्या होता है कि इनका जोश गिरने लगता है। उस जोश को ये कैसे मेंटेन करें?
देखिए सर, जोश का जो बात है ना वो किसी भी कॉम्पिटिटिव EXAM को क्रैक करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन जोश कम हो जाता है, एनर्जी कम हो जाता है, बच्चों का लेवल और मोटिवेशन जो एग्जामिनेशन क्रैक करने के लिए फर्स्ट डे होता है वो बाद में थोड़ा सा डिक्लाइन होता है। इसका सबसे प्राइमरी जो रीजन है वो ये है कि बच्चे टीचर से कनेक्ट नहीं रहते हैं, रेगुलर क्लास नहीं करते हैं और जो क्लास में जो होमवर्क मिला उसको करके नहीं जाते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चों, ये मैसेज है उन सारे बच्चों के लिए जो कॉम्पिटिटिव EXAM में एंटर किए हैं कि आपको क्लासरूम टीचर जो बोल रहा है उसे बिल्कुल फॉलो करना है। आपने एक चीज अगर ये बात आज मान ली नहीं इस पॉडकास्ट के बाद, तो आपका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को क्रैक करने का रास्ता बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इस चीज को इनिशियल वाले बच्चे फॉलो करेंगे तो वो बिल्कुल बहुत अच्छा करेंगे।
मतलब बिल्कुल एक्चुअल में क्या है कि देखो बच्चा स्टार्टिंग में जब प्रिपरेशन करना स्टार्ट करता है तब जोश होता है तो वो सोचता है मैं बारह घंटे पढ़ूँगा, मैं पंद्रह घंटे पढ़ूँगा।
वेरी वेरी गुड सर।
एक्चुअल में आप खुद सोच के देखो, आपको एक लंबी रेस दौड़नी है, क्योंकि कोई भी कंपटीशन कुछ दिनों का नहीं होता है, कुछ साल का, एक साल, दो साल, तीन साल बहुत टाइम ले लेता है। यदि आप एक लंबी रेस दौड़ना चाहते हैं और स्टार्टिंग से ही फास्ट दौड़ना शुरू कर देंगे तो क्या उस रेस में आप लास्ट तक पहुँच पाओगे? ऑब्वियस सी बात है, नहीं पहुँच पाओगे।
सही बात है।
तो आपको स्टार्टिंग से एक प्लानिंग करनी पड़ेगी और ग्रोथ करनी पड़ेगी अपने टाइम टेबल में। अभी आप मान लो स्कूल से निकले हो, स्कूल में आप तीन घंटे चार घंटे पढ़ते हो, तो आपको पाँच घंटे पढ़ना स्टार्ट करना पड़ेगा, फिर छः घंटे, सात घंटे, आठ घंटे इंक्रीज करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
अपने आप से कंपेयर करो, किसी दूसरे बच्चे से मत कंपेयर करो। सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या होती है, बच्चा जाते ही उन बच्चों से कंपटीशन करने लग जाता है जो शायद पहले काफ़ी समय से तैयारी कर रहे हैं। तो ये गलती कभी नहीं करनी चाहिए।
अपन जो तैयारी कर रहे हैं अपने ऊपर ध्यान रखो, दूसरे बच्चे पे नहीं। हाँ, हमारे अंदर इंप्रूवमेंट होना चाहिए। हम पाँच घंटे पढ़ते थे, अब छः घंटे पढ़ेंगे। हमारे जो मार्क्स आ रहे हैं उसमें इंप्रूवमेंट होना चाहिए और ये ही लॉन्ग टाइम तक सस्टेन कर पाता है बच्चा।
बिल्कुल सही बात है सर। मेरा भी यही मानना है कि आपका सपना वो कैसा सपना जिसमें आपको दूसरों से मोटिवेशन लेना पड़े।
एग्जैक्टली
अगर आपके अंदर ही वो जुनून नहीं है और टाइम टाइम पर आपको दूसरों को आपको मोटिवेट करना पड़े, तो ऐसा सपना मान लेना वो सपना सपना था ही नहीं। अगर आप चाहते हो कि आप अपने मंजिल को पाओ तो आपको खुद मोटिवेट रहना पड़ेगा, अपने सपने पे, अपने हार्ड वर्क पे आपको भरोसा करना होगा। अब जैसे कि सर मैं बात करूँ, बहुत ही क्रिटिकल एज होती है ये, मतलब 16-17 साल का बच्चा, 18 साल का बच्चा जब कंपटीशन की तैयारी करता है, इतना छोटा बच्चा होता है, वो बच्चा ना इतना डिस्ट्रैक्ट होता है, उसको पता ही नहीं होता कि क्या चीज करनी है, क्या चीज नहीं करनी है।
एग्जैक्टली उसे पता ही नहीं होता है।
तो इस डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचा जाए?
देखो डिस्ट्रैक्शंस कैसे आता है ज़्यादा जब वो अपने पाथ से डेविएट होता है। तो डिस्ट्रैक्शंस ऑलवेज है उसके लाइफ में। बट वो जब जेई NEET कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का कोई भी तैयारी स्टार्ट करता है तो वो अपने आपको फोकस बनाता है। लेकिन जैसे ही वो डेविएट होता है तो डिस्ट्रैक्शंस हावी हो जाते हैं। तो इसका सबसे बेस्ट जो चीज़ है ना, तुम्हें अपने आप को ऑलवेज टेस्ट करते रहना चाहिए कि तुमने जो फ़र्स्ट टाइम में सोचा था एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए, क्या उसके लिए कोई रियलिस्टिक जो गोल बनाए थे वो तुम अचीव भी कर रहे हो कि नहीं? तो एक short term goal is very very important. Short term goal के साथ साथ जो लॉन्ग टर्म गोल है, जो दो साल के बाद तुम क्रैक करने वाले हो, उसका जो रास्ता है, क्या तुम उसी रास्ते से चल रहे हो या तुम रियल में डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो? ये एक चेक अपने ऊपर ज़रूर रखना चाहिए, राइट ना? तो मुझे ऐसा लगता है कि चेक बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। एक्चुअल में क्या है कि देखो अपने को ये देखना होता है कि कि मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। आप मान लो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो तो आप किस चीज़ के लिए, कोई भी एक चीज़ के लिए आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, आप एक बार कंपेयर करो कि लॉन्ग टाइम आप अपनी लाइफ को सोचो, आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ या जो आप प्रिपरेशन जो गोल लेके आप चले थे वो। यदि आपने इन चीज़ों में कंपेरिजन करोगे ना तो हंड्रेड परसेंट आपका ये आएगा कि मेरा लॉन्ग टर्म जो गोल है मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अपने को उसी पे फोकस करना चाहिए। इन केस यदि लगता है कि दूसरी चीज़ों में आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो और आप नहीं निकल पा रहे हो, तो मैं तो ये कहूँगा कि पेरेंट्स की हेल्प लो, पेरेंट्स से बातें करो, पेरेंट्स के बारे में सोचो, अपने सपने के बारे में सोचो, तो हंड्रेड परसेंट पेरेंट्स गाइड करेंगे। टीचर से कन, आप कंसल्ट कर सकते हो, टीचर गाइड करेंगे और आपको बताएँगे कि यार ये अभी इस स्टेज पे ये सही है और ये गलत है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल सही।
बिल्कुल गाइडेंस बहुत जरूरी होती है इस टाइम पे। बच्चा नहीं समझ सकता है, उसको नहीं समझ में आता है, तो पेरेंट्स को ध्यान देना चाहिए और या फिर पेरेंट्स के थ्रू उसको बात करना चाहिए।
और एक सबसे बड़ा मिस्टेक इस टाइम पे बच्चा करता है कि वो अपने ही क्लास में पढ़ने वाले दोस्त को अपना गुरु मान लेता है।
बिल्कुल सही। <laughs> सही बात है, एग्जैक्टली बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
तो ये जो बिगेस्ट मिस्टेक होता है, बिगेस्ट मिस्टेक कि तुम्हें जो तुम्हारे ही लेवल के ज्ञान वाला है वो तुम्हें बहुत अच्छा ज्ञान दे देता है, लेकिन जो एक्चुअल में ज्ञान देने वाले लोग हैं, जो तुम्हारे पेरेंट्स हैं और जो
उनसे ज्ञान
उससे बात ही नहीं करता है, उससे
तुम्हारे टीचर्स हैं,
लेना नहीं चाहते।
बात ही नहीं करता है।
उनसे बात ही नहीं करते, उनसे छुपाने लगता है अपना बात। तो अपने आप को खुला रहना है। पिताजी माताजी से बेस्ट तुम्हारे लिए दुनिया में कोई नहीं सोच सकता है। तो तुम्हें ये नहीं सोचना है कि वो क्या सोचेंगे मेरे लिए, वो जो सोचेंगे सोचेंगे। तुम्हें अपना प्रॉब्लम को शेयर करना ही करना है, ये कभी नहीं भूलना है।
और पता है कभी कभी ऐसे मोमेंट भी आते हैं सर, जैसे कोई बच्चा है, मान लो कुछ डिस्ट्रैक्टेड है, लेकिन वो अपने नॉलेज की बदौलत कुछ मार्क्स लेके आ पा रहा है, और जो उससे कम मार्क्स ला रहा है वो उसे देखता है कि यार ये ज़िंदगी में ये कर रहा है और फिर भी इसके मार्क्स आ रहे हैं, फिर वो उसको फॉलो करने लग जाता है। वो गलत चीज़ है। आप अपनी लाइफ में देखो कि भाई मेरे को क्या करना है, दूसरे से कंपैरिजन से कर, कभी भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए कि ये ये करता है फिर भी इसके इतने मार्क्स आ रहे हैं। ऐसा नहीं हो शायद।
बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट सर आपने रेज किया है। एक्चुअली मुझे ध्यान है मेरे टीचर एक थे, वो यही बोलते थे कि जैसे दो लोग क्लास में बैठे हुए हैं, आपको लग रहा है कि मेरा जो भाई है ना बगल में जो बैठा है उसको सब समझ में आ रहा है, हाँ। जबकि आपका बगल वाला भी वही चीज वही चीज सोच रहा होता है, ठीक है ना। आप बैठे हुए हो, आपको आपको ऐसा लग रहा है कि यार अगर मैं ये टीचर से डाउट पूछूँगा तो मेरा बगल वाला क्या सोचेगा, आपका बगल वाला भी यही सोच रहा है। इसके चक्कर में ना आपका भला होता है ना ही आपके बगल वाले का भला होता है। तो बच्चों देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ आप ये चीज़ समझो कि आपको आपको अपने जो बगल में जो आपका जो साथ का जो फ्रेंड है उसको अपना गुरु नहीं बनाना है। आपका गुरु वो है जो आपको सामने पढ़ा रहा है। आपका गुरु आपके पेरेंट्स हैं, आपके बड़े भैया हैं, आपकी बड़ी बहन है, आपके बगल वाला गुरु नहीं है। एग्जाम में मुझे याद है जब हम लोग कॉलेज में हुआ करते थे, हम लोग अपने दोस्त से पूछते थे कि भाई यार इसमें जरा इंपॉर्टेंट चीज़ें मार्क कर दे। भाई ने जो मार्क किया उससे तो कुछ आया ही नहीं। <laughs> तो, तो मतलब ये काम आपको नहीं करना है, ठीक है ना। आपको सिंपल चीज रखनी है कि कोई भी आपको दिक्कत हो, आपको अपने पेरेंट्स के पास जाना है, आपको अपने टीचर के पास जाना है, उनसे सारी चीज डिस्कस करना है और जैसे वो गाइड करें आपको वही चीज फॉलो करनी है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, जैसे मैंने तैयारी करना स्टार्ट किया, ठीक है, जै, जैसे मैं मैथ्स का टीचर हूँ, थोड़ी मैं मैथ्स की बात करता हूँ, ठीक है ना। मैंने मैथ्स की आर एस अग्रवाल भी खरीद ली, आर डी शर्मा भी खरीद ली, मैंने सेंगेज भी खरीद ली, मैंने सारी किताबें खरीद ली, पढ़ा किसी से भी नहीं। <laughs> मुझे पता ही नहीं है कि मुझे कौन सा स्टडी मटेरियल लेना है। जैसे हमारी जो प्रोफेशनल कोचिंग्स हैं, हम लोग तो बहुत बार ये कहते हैं आपको किताब लेने की जरूरत ही नहीं है, आप सिंपली जो हमारे डीपीपीज हैं, हमारा मटेरियल उसको आप फॉलो करो। और क्या मल्टीपल सोर्सेस से पढ़ना चाहिए?
देखो जितने ज़्यादा आप सोर्सेज रखोगे, मान लो पाँच बुक खरीद के रखते हो, एक तो आपके ऊपर फाइनेंशियल लोड है वो, दूसरा बात आप कंफ्यूज रहोगे कि किसमें पढ़ना है किसमें नहीं पढ़ना है, और हो सकता है उस चक्कर में आप कोई ऐसा गलत सोर्स उठा लो जिससे शायद नहीं पढ़ना चाहिए था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं तो हमेशा इस चीज़ के लिए बोलता हूँ कि टीचर को फॉलो करो। टीचर कहता है कि ये चीज़ लेना है तो बस एक एक टीचर को फॉलो करना चाहिए स्टार्टिंग से पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट मान लो कि ये बोलेगा मैं वही करूँगा। यदि उस वो कहता है कि ये बुक खरीद लो या इस कोचिंग का मटेरियल ले लो, जो भी जो भी वो बोलता है वो फॉलो करो। हाँ, लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ऐसा मटेरियल लो जो ट्रस्टेड हो। दूसरे बात, प्रॉपर सॉल्यूशन या आंसर की तुम्हारे पास हो। कभी ऐसा क्वेश्चन मत अटेम्प्ट करो जिसका आंसर तुम्हें पता ही नहीं है, क्योंकि आप फिर टाइम वेस्ट कर रहे हो। यदि आपको आंसर ही नहीं पता है या कोई आंसर बताने वाला है ही नहीं, तो आप टाइम खराब कर रहे हो।
एक एक प्रूवन स्टेटमेंट है कि ट्रस्ट द प्रोसेस.
ऐसा टाइम खराब कभी मत करो।
अगर तुमने पहले दिन किसी चीज पे विश्वास किया ना, तो अगर तुम दस बार भी फेल होते हो, अनसक्सेसफुल होते हो, फिर भी वो जो प्रोसेस था ना उस पर विश्वास करो, तुम पक्का सक्सेसफुल होगे। तो जो स्टार्टिंग में जिस टीचर को तुमने फॉलो किया था, जो मटेरियल तुमने लिया था, उसी पे विश्वास रखो और लास्ट तक रखो। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें सिलेक्शन से नहीं रोक सकती,
बिल्कुल।
एग्जैक्टली
सक्सेसफुल होने से नहीं रोक सकती। तो इंपॉर्टेंट क्या है? ट्रस्ट द प्रोसेस. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मेरे दिमाग में आ रहा था जो सर बोल रहे थे कि कोई भी सक्सेस इस दुनिया में जो लिया है ना आदमी, वो एक ही काम को बार बार किया है, ना कि काम को बराबर चेंज करता रहा है।
बिल्कुल।
तो तुम्हें अपना जो काम करना है, यस, बार बार उसे रिपीट करना है।
इसको बोलते हैं आइटरेशन।
एक बार फेल हुआ, कोई नहीं, दूसरी बार करेंगे। एक बार कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया, उसे पढ़ेंगे, फिर न्यूमेरिकल करेंगे, फिर करेंगे, फिर नहीं हुआ, फिर करेंगे। एक दिन तुम मास्टरी हासिल कर लोगे।
पर बच्चा बच्चा उल्टा करने लग जाता है।
यस, वो एक बार छोड़ के छोड़ देते हैं।
उसको एक बार दो बार नहीं हुआ, मतलब ये मेरे नहीं समझ में आ रहा है, इसको छोड़ के मैं दूसरे पे बढ़ता हूँ।
हाँ।
वो हमेशा यही सोचता रहेगा, एक चैप्टर नहीं आया, चलो ठीक है मैं दूसरा चैप्टर कर लेता हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको जिद होनी चाहिए उसके अंदर।
एक चीज को
हाँ, यदि कोई क्वेश्चन, कोई मटेरियल आपने गलती से ऐसा उठा लिया जो आपके लिए मतलब होना ही नहीं, जैसे मान लो आप NEET की तैयारी कर रहे हो, फॉर एग्जांपल एक एक लेते हैं, और आप जेई एडवांस का क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, क्यों कर रहे हो भाई? इतना टफ
कोई
उतना तो
क्वेश्चन क्यों उठा रहे हो आप?
जरूरत ही नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। और ये गाइड सिर्फ टीचर करेगा और टीचर को फॉलो करने से ये चीज आएँगी। दोस्त का बात मानते रहोगे तो दिक्कत होता रहेगा।
हम्म।
और हर एक बच्चा का अपना एक यूनिक प्रोसेस है जिससे वो समझता है। कोई राइटिंग स्किल से समझता है, कोई लिसनिंग से समझता है, कोई टीचर सामने हो जो बोलता है उसके थ्रू समझता है। मेरे को क्या आदत है पता है सर, मैं किसी से पढ़ लूं, लेकिन जब तक खुद किताब नहीं पढ़ूँगा ना लाइन बाय लाइन, तब तक मुझे वो कॉन्फिडेंस नहीं आता। तो Yes, मेरे को ये ऐसा लगता है।
मतलब आत्मा शांत नहीं होती जब तक आप पढ़ ना लो खुद से।
प्रोसेस प्रोसेस करना पड़ता है। देखो मोस्टली बच्चों को यही करना होता है, प्रोसेस करना पड़ता है। एक बार टीचर ने बताया, कुछ ही बच्चे गिने चुने ऐसे होते हैं सर जो एक बार में चीजें बताते समझ जाते हैं, बाकी हर बच्चे को प्रोसेस करना पड़ता है।
सर पता है मैं मैं स्टूडेंट्स हमेशा एक चीज बोलता हूँ, अगर तुम्हें लगता है कि कोई कोई बच्चा तुमसे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, चलो मान लो ना ए I R one उसकी आ जाएगी, तुम टू ले आओ।
मैं हाँ।
<laughs> सही है,
अब ऐसे सौ बच्चे हैं, तुम एक सौ एक ले आओ, लेकिन तुम लोग क्या करते हो कि यार तुम्हें कोई बहुत इंटेलिजेंट बच्चा दिख गया, तुम पढ़ना ही छोड़ देते हो।
ये भी बहुत अच्छा।
जो रैंक तुम्हारी टू आ सकती थी वो दो लाख में बदल जाती है।
सही।
और
तो बच्चों आपको इतना ध्यान देना होगा कि यार आपको जैसा सर ने कहा ट्रस्ट द प्रोसेस, प्रोसेस को ट्रस्ट करो। एक टीचर को फॉलो कर रहे हो उसी को फॉलो करो, एक किताब पढ़ रहे हो उसी को पढ़ो, आपको पचास किताबें इकट्ठा करने की कोई भी जरूरत नहीं है।
और हाँ, एक एक चीज, एक हाँ, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के प्रोसेस में आता है, बच्चों को लगता है वो एकदम अफलातून बनने वाला है, भाई साहब वो क्या बन जाएगा, तुम कुछ नहीं बनोगे तो खुश रहो।
एक और चीज है सर, आप कुछ बोल रहे थे, बोलिए बोलिए। हम्म। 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 हम्म।
भाई ऐसा कुछ भी नहीं है कि तुम डॉक्टर बन के ही खुश रह सकते हो, इंजीनियर बन के ही खुश रह सकते हो, या फिर तुम कुछ भी एक्स वाई जेड बन के ही।
हम्म।
इस दुनिया में हजार ऐसे सक्सेसफुल लोग हैं जो इन सब में से कोई डिग्री नहीं लिया लेकिन वो खुश रहा है।
हम्म।
बिल्कुल।
तो इंपॉर्टेंट है जो तुम काम कर रहे हो ना उसमें इंजॉय करना शुरू कर दो, जो काम कर रहे हो उसमें खुश रहना शुरू कर दो, चेहरे पे हमेशा स्माइल लाओ।
हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम है ओके है, कल सॉल्व हो जाएगा, न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं हुआ कल टीचर से पूछ के सॉर्ट आउट करेंगे।
हम्म।
सही।
तो खुश रहो, तुम्हारा सबसे बड़ा इलाज यही है बेटा, खुश रह के करो, अपने आप होगा,
फिर चीज़ें अपने आप ही आने लग
मतलब वही है कि
अपने आप सॉर्ट आउट होना
जाएँगे, बिल्कुल।
आपको आपको अपनी पढ़ाई मेरे ख्याल से आपको थ्योरी बेस्ड कम, न्यूमेरिकल बेस्ड ज़्यादा रखनी चाहिए, क्योंकि EXAM में क्वेश्चंस आने वाले हैं।
शुरू कर देता है।
अब जैसे बच्चे बहुत बार पूछते हैं कि सर हम पढ़ते तो बहुत हैं पर इतना ना मतलब इतना आउटपुट नहीं आ पाता, सर कैसे हम लोग अपनी स्टडिंग को लाइक इफेक्टिव बना सकते हैं? अब यही एक बात अभी हमने डिस्कस कर ली कि आपको पढ़ाई अगर आप क्वेश्चन बेस्ड कर लोगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाओगे तो पढ़ाई आपकी बहुत इफेक्टिव हो जाएगी। क्या इसके अलावा कोई ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू आप अपनी पढ़ाई को इफेक्टिव बना सकते हो?
देखो, मैं एक्चुअल में एक कई बार बच्चे मेरे पास बोलते हैं सर टाइम टेबल बता दो, मैं कितने घंटे पढ़ूँ, मैं क्या पढ़ूँ?
सर सर टाइम table is a lie.
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
टाइम टेबल आज तक फॉलो नहीं हुआ। बच्चों एक जगह लिख लो, टाइम टेबल बनाना आपका धर्म है, फॉलो नहीं होगा। आज तक कोई ऐसा इंसान नहीं जिसका टाइम टेबल फॉलो हुआ
अब मैं मैं उनको पता है
देखो
है।
एक एक स्टेटमेंट बोलता हूँ कि हम मशीन नहीं है, इंसान है।
सही बात है।
मशीन को आप सेट कर दोगे ना इतने बजे अलार्म बजनी है तो वो बजेगी।
हम्म।
उसके पास और कोई काम नहीं है, उसके पास कोई इमोशन नहीं है, उसके पास कोई फैमिली नहीं है।
हम्म।
हमारे पास फैमिली है, मान लो हमने जिस टाइम पे सोचा कि इस टाइम पे मुझे पढ़ना है, घर से फोन आ गया, क्या घर वालों से बात नहीं करोगी?
हम्म। हम्म। हम्म।
चलो घर वालों से बात नहीं करोगे, आपकी तबीयत अचानक से खराब हो गई, सर दर्द हो गया, कुछ भी बात हो गई, तो आप टाइम टेबल फॉलो कर ही नहीं सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं हमेशा कहता हूं कि टारगेट अप्रोच रखो, टाइम टेबल अप्रोच नहीं।
हम्म। सही बात।
टारगेट अप्रोच मतलब तुम डिसाइड कर लो कि फॉर एग्जांपल मैं इस सब्जेक्ट के डेली थर्टी क्वेश्चंस लगाऊंगा, ये टारगेट बना लो।
हम्म। हम्म।
वो थर्टी क्वेश्चन हो सकता है तुमसे दस मिनट में हो जाए, और कभी वो थर्टी क्वेश्चन हो सकता है आपसे ज्यादा समय भी ले लें, लेकिन डेली का दिमाग में बिठा लो कि मैं इतने क्वेश्चन लगा के ही सोऊंगा,
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही।
मेरे को मेरे को अपना दिन याद आ गया इस बात से।
इससे पहले नहीं सोऊंगा।
मैं बहुत टाइम टेबल बनाया अपनी लाइफ में।
हम्म।
तो मैं एक चीज करता था, एक टाइम टेबल अगर एक दो दिन नहीं हुआ ना तो मुझे ये पता चला कि आइडियलिस्टिक टाइम टेबल और रियलिस्टिक टाइम टेबल ये दो बात है बेटा।
हम्म। हम्म।
हम्म।
हमेशा हम जब बैठते हैं कोई चीज को लेके तो हम हमेशा आइडियल केस में बनाते हैं, दस मिनट का एकदम ब्रेक लेंगे, उसके बाद तो पढ़ने ही बैठ जाएंगे, रात के बारह बजे तक पढ़ेंगे, सुबह छह बजे उठेंगे।
हम्म।
तो ये इसको हम बोलते हैं आइडियलिस्टिक टाइम टेबल। ऐसा मत बनाओ, सम फ्लेक्सिबिलिटी रखो, फ्लेक्सिबिलिटी रखो, फिर बनाओ टाइम टेबल।
सर एक और पॉइंट मैं ऐड करना चाहूंगा।
और अगर वो फॉलो नहीं होता है तो उसको और मॉडिफाई करो, फिर धीरे धीरे इंप्रूवमेंट आ जाएगा, बॉडी भी उसको हैबिचुअल होगा और तुम्हारा भी हैबिट बनेगा, तो तुम बढ़िया कर जाओगे। फिर
सर पता है बचपन में क्या होता था कि जैसे मैं लिखता था कि मुझे तीन बजे से पढ़ाई करनी है, अब तीन एक हो जाता था तो डायरेक्ट मैं फिर साढ़े तीन से पढ़ाई कर रहा होता था। <laughs> अब, अब जै, जैसे तीन चौंतीस होता था तो मैं चार से पढ़ाई कर रहा होता था। फिर जैसे चार दो भी हो गया मैं पाँच से पढ़ाई कर रहा होता था। बच्चों अगर आपकी ये आदत है ना तो समझो बहुत बुरी आदत है। आपको
पढ़ाई कर रहे होते थे, सोचते थे कि मैं पाँच बजे पढ़ूँगा।
पाँच बजे पढ़ूँगा सही बात है डिफरेंस यहीं पे। आप ये मान के चल लो अगर तीन बजे से आपको पढ़ना है तो तीन एक हो गया तो पढ़ा जा सकता है।
हाँ।
देखो इसका सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है एक।
ठीक है ऐसा कोई ऐसा कोई नेचुरल नंबर और ऐसा हमें आपको फॉलो नहीं करना है।
हाँ।
आपने जब पढ़ने बैठा है आपको उस टाइम पढ़ना है। और हम्म।
इसका एक ना सर बेस्ट सॉल्यूशन है। जब आप फ़र्स्ट स्लॉट को एंड कर रहे हो तो ना तभी सोच लो कि नेक्स्ट स्लॉट में पढ़ना क्या है।
हम्म।
अगर आप प्री डिफाइंड रहोगे ना तो मान लो तीन बज के पाँच मिनट से भी पढ़ा है दस मिनट से पढ़ना क्या है अगर पता है ना तो पढ़ना स्टार्ट कर ही दोगे।
हम्म हम्म हम्म
तो जब आप पहला स्लॉट एंड कर रहे होते हो उसी टाइम में सोच लो कि अब क्या पढ़ना है आगे तो ये पढ़ेंगे तो अपने आप पढ़ना शुरू कर दोगे थोड़ा सा टाइम वेस्ट होगा।
हम्म सही बात। तो वही एक्चुअली मेन चीज यही है कि आपकी जो पढ़ाई है बच्चों वो टारगेट बेस्ड होनी चाहिए।
बिल्कुल।
आपको रात में सोते वक्त नेक्स्ट डे का टारगेट सेट करना है। और देखो टाइम बेस्ड पढ़ाई की अगर बात करें तो आपको मिनिमम ये सोच लेना है कि हाँ इतने घंटे पढ़ने से ही ये वाला EXAM आपका क्रैक हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईआईटी की तैयारी कर रहे हो तो फिर छह से सात घंटे का आपको एक प्लान बनाना होगा। NEET की कर रहे हो तब भी शायद छह से सात घंटे का आठ घंटे का आपको प्लान बनाना होगा।
और टाइम टेबल बनाने से
देखो एट
लेकिन हाँ।
पहले एक बार ये सोच लो कि फैमिली कुछ नहीं है, फिर फिर कुछ नहीं है सब कुछ,
हाँ।
और
फिर टाइम टेबल वो हो भी नहीं पाता है नॉर्मली।
मतलब मतलब आपकी जो पढ़ाई है वो टारगेट बेस्ड होनी चाहिए।
बिल्कुल।
हाँ।
आज के दिन इतना मुझे खत्म करना है, अब चाहे उसे खत्म करने में कितना भी टाइम लगे।
करना है।
और जो बच्चे हैं अब तक अब तक वो लोग अपना टाइम बेस्ड ही पढ़ाई करते हैं, विच इज़
और एट आवर्स का जो है ना
हम्म।
रॉन्ग. आपको टाइम बेस्ड पढ़ाई नहीं करनी है।
नहीं करनी।
एक एट आवर्स का जो सेल्फ स्टडी है ना बच्चों उसमें सिक्स टू सेवन आवर्स का स्लीपिंग बिल्कुल ऐड करो।
बहुत सही।
तुम्हें तुरंत ऐसा नहीं है कि कल ही EXAM देना
कंटिन्यूअस स्लीपिंग।
बिल्कुल।
हम्म।
है, ये बहुत लंबा EXAM है, एक साल के बाद देना है, दो साल एनर्जी ही नहीं रहेगी, खत्म हो जाओगे तुम।
हम्म।
दो दिन पढ़ोगे चार दिन सोओगे।
हम्म।
तुम्हें सिक्स टू सेवन आवर्स सोने हैं, एक दो घंटा और मजे मारने हैं, आठ घंटा भी हो गया, पाँच से छह घंटा तुम कोचिंग लिए, स्कूल लिए, जो भी लिए, फिर भी तुम्हारे पास टेन आवर्स बच रहे हैं, उसमें तुम सिर्फ एट आवर्स।
हम्म। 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 हम्म।
एक और प्रूवन स्टेटमेंट है सर, जिसने कभी भी एट आवर्स सेल्फ स्टडी कर लिया सेवन मंथ्स के कंटिन्यूएशन में, वो दुनिया का कोई भी EXAM भी क्रैक कर सकता है।
हम्म। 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 क्या बात है सर।
सही है।
एट आवर्स सेल्फ स्टडी किसी भी दुनिया के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को, चाहे वो यूपीएससी हो, आईएएस बनना हो, गेट हो, आईआईटी हो,
हम्म। हम्म। आईआईटी हो, डॉक्टर
कंसिस्टेंसी
मेडिकल हो,
हो।
बहुत ज़रूरी हो जाती है बस।
बस seven months eight hours self study consistency दुनिया के किसी भी EXAM को क्रैक कर सकता है।
hmm. और सर इसमें ना एक चीज मैं और ऐड करना चाहूँगा। बहुत पहले ऑफलाइन में एक बच्ची थी, तो मैं क्लास में जैसे हम लोग बोलते हैं कि बच्चों आपको सात घंटे मिनिमम नींद लेनी है, वो बच्ची सात घंटे ही नींद ले रही थी। पर वो कैसे ले रही थी? रात में तीन घंटे सोती थी, दोपहर में दो घंटे, और साथ में जो दो घंटे बचे वो शाम को।
हम्म।
जब हम लोग बोलते हैं ना कि आपको सात घंटे की नींद पूरी करनी है, तो हम कह रहे होते हैं वो कंटिन्यूअस स्लीप होनी चाहिए, आपको सात घंटे लगातार सोना है।
हाँ।
जब हम बच्चों से कहते हैं कि यार आपको ना अपना पढ़ाई का टाइम बढ़ाना है, वो ऑटोमेटिकली जानते हो क्या करते हैं, वो अपना नींद का टाइम कम करने लगते हैं।
और बाकी बदमाश जो कर रहे थे टाइम वो वही
बाकी उस
वो
रहता
वो, वो चेंज नहीं
वही रहता है।
है, वो नहीं करना है,
करते।
बच्चों नींद में कटौती नहीं करनी है, नींद आपको सात घंटे सोना है तो
सोना फिक्स करो।
और वो वो
सोना है।
मैं
समय पता है कैसे एडजस्ट करते हैं?
हम्म।
मान लो आप सात घंटे सो रहे थे, वो छह घंटे सोने लगेंगे तो एक घंटे पढ़ने में नहीं बढ़ाएँगे वो।
हम्म। हाँ।
आज तो एक घंटे कम सोया हूँ तो वेस्टेज ज़्यादा करूँगा।
हम्म। अब अब एक घंटे में जाके भाइयों से मिलूँगा, बहनों से मिलूँगा।
यस।
वैसे बहनें नहीं होती पर मैं समझ रहा हूँ।
वो करते हैं।
<laughs> और पता है बच्चों, तुम लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया चीज बता रहा हूं अभी मैं कि कभी भी ये जो प्रॉब्लम्स आया, तुमने सिक्स आवर्स के बदले फाइव आवर्स कर दिया, इससे तुम्हारा दिमाग काम ही नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आगरा जाके थोड़ी आईआईटी या मेडिकल या कोई एग्जाम क्रैक कर पाओगे यार। दिमाग तो सही रहना चाहिए ना। तो खुश रहो, सिक्स टू सेवन आवर्स की स्लीपिंग लो और ऐसा करो कि ये चीज एक पार्ट है लाइफ का। थोड़े दिन के बाद जब तुम क्रैक कर लोगे ना ये सब एग्जाम और ये फेज खत्म होएगा, तुम्हें लगेगा कि यार क्या पागल हुए पड़े थे, दिन रात पागल की तरह पढ़ रहे थे, कुछ नहीं होना है, कुछ और होना है उसके बाद।
बिल्कुल।
तो इंपॉर्टेंट क्या है कि अनरियलिस्टिक गोल से दूर होके एक रियलिस्टिक चीज करो अपने लाइफ में। थोड़ा सा दौड़ धूप, खेल कूद, मेडिटेशन, योगा, पेरेंट्स के साथ बातचीत करना, ये सबको ऐड करो, ये बहुत वैल्यूएबल पॉइंट्स हैं।
बिल्कुल।
और इसके साथ साथ अपने पढ़ाई को बढ़ाओ, बहुत अच्छा करोगे जीवन में, ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है, खुश रह के करना है।
आइडियलिस्टिक बात से मुझे एक चीज याद आई, जैसे कि बहुत सारे बच्चे होते हैं घर में बैठ के क्वेश्चन कर रहे होते हैं। अब क्वेश्चन करते ही मानो उनको करने में पंद्रह मिनट लग गया। एज अ स्टूडेंट मैं भी ये फील करता था। बच्चे क्या फील करते हैं, कोई एक ऐसा स्टूडेंट एग्जिस्ट करता होगा जो उसको देखते ही कर लेता होगा। बच्चों जब आप ऐसा कभी सोचते हो ना, जब भी आप सोचते हो आपके दिमाग में एक ऐसा आइडियल स्टूडेंट जरूर होता है जो आपको लगता है कि उसको देखते ही सारी चीज हो जाती होंगी। उसके चक्कर में आप स्ट्रेस लेने लगते हो, अनवांटेड प्रेशर लेने लगते हो। यही स्ट्रेस रोज ले लेके ले लेके एक टाइम पे आप बहुत डीमोटिवेट हो जाते हो और बहुत सारे बच्चे थोड़े से डिप्रेस भी फील करने लगते हैं। तो बच्चों इसमें एक चीज देखो, जैसा सर ने कहा वो चीज मैं ऐड करना चाहता हूं। आप ये ध्यान रखना कि कोई भी जो कॉम्पिटिटिव EXAM है क्रैक कैसे होता है, बहुत पढ़ाई करके और साथ में उससे भी ज्यादा खुश रह के, उससे भी ज्यादा क्वेश्चंस करके। अगर आपको क्वेश्चन करने में टाइम लग रहा है तो लगने दो ना यार, अभी तो आपका लर्निंग प्रोसेस चल रहा है, लर्निंग प्रोसेस में टाइम लगता है।
सही है।
जब एक बार चीजें सीख जाते हो उसके बाद EXAM में चीजें होने लगती हैं।
पहली बार में सर बच्चा जब थ्री क्लास में इक्वेशन सीखता है, जब एबीसीडी सीखता है, जब उससे आगे नाइन्थ क्लास में आता है, तो एक बार में नहीं दस बार में एक चीज सीखता है। पता नहीं टेंथ के बाद ऐसा क्या हो जाता है कि उसे
तुरंत
हाँ हाँ हाँ,
लगता है एक ही बार में
तुरंत सीखने की हो जाती है।
एक ही बार में हम सीख लेंगे, अदरवाइज वो सीखना सीखना नहीं है।
हम सीख जाएंगे। यस, तो वो तुम हो ही नहीं, वो हो ही नहीं सकता। तुम्हें लगेगा कि तुम सीख गए, लेकिन तुम सीख ही नहीं सकते।
हम्म,
तुम्हें प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, कंटिन्यूअस रिवीजन करने पड़ेंगे, फिर होगा।
सही बात है। मतलब failure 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 then success, वो होगा अल्टीमेट
हाँ, यस,
और वो होगा।
सक्सेस।
यस,
अभी जो अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, बच्चा इतना प्रेशर फील करता है, इतना प्रेशर फील करता है कि रोज का रोज हमें कहीं ना कहीं से ये न्यूज़ देखो सुनने में आती है कि बच्चे ने इतना प्रेशर ले लिया, आप समझ ही रहे हो वो कैसे कैसे स्टेप उठा लेता है। इस प्रेशर को कैसे हैंडल करें?
देखो pressure handling attitude develop over the period of time होता है। ये एक दिन में हो ही नहीं सकता। और टेंथ क्लास का बच्चा जैसे ही आता है तो उसे सोच, वो सोच लेता है कि ज़िंदगी ही हमारा यही है।
हम्म।
वो ज़िंदगी को अपने करियर के कुछ एग्जामिनेशन से रिलेट करने लगता है, इवन उससे भी ज़्यादा मानने लगता है। तुम्हें मैंने इससे पहले इसका आंसर किया था कि ज़िंदगी बहुत बड़ी है, बहुत खूबसूरत है, ये सब एक स्टेप है, ऐसे ऐसे हज़ारों स्टेप तुम्हें लाइफ में क्रॉस करने पड़ेंगे। तो जब तुम इस चीज़ को सोचोगे ना कि यार जेई NEET ये कोई भी कॉम्पिटिटिव EXAM, मैं एक टीचर हूँ फिजिक्स का, तो जेई NEET बोल रहा हूँ, बट ये मैं एक ब्रॉड लेवल पे बात कर रहा हूँ कि कोई भी EXAM हो, चाहे कोई भी EXAM हो तुम्हारे करियर का, वो एक सिंपल छोटा सा EXAM है। लाइफ ऐसे ऐसे हज़ारों EXAM लेगी, तुम उसे पास नहीं कर पाओगे फिर।
वैसे
तो प्रेशर को एकदम साइड करके और मस्त होके पढ़ाई करो, हुआ तो हुआ हुआ, नहीं हुआ तो कुछ दिक्कत नहीं होने वाला है, भगवान कुछ बेहतर तुम्हें दे देंगे।
वो सुना है ना,
एक्चुअल में क्या है, दिन भर में दिन
हमेशा ही होता है।
वो सुना है ना, a single sheet of paper can decide my future.
Can't decide my future.
can not
तो देखो बच्चों, देखो तुम्हें लगता होगा कि आईआईटी नहीं तो क्या, आईएएस नहीं तो क्या, NEET नहीं तो क्या, जितने भी कॉम्पिटिटिव EXAM तो क्या, भाई उसके आगे भी दुनिया है उसके।
हाँ। बच्चे ना इतने ही का नाम सुन रखे हैं, हम लोग मास्टर हैं भाई, इंजीनियरिंग कर लिए
हाँ एक्चुअली
नहीं,
तीनों, हाँ?
हाँ
एक्चुअल में देखो मुझे मुझे पर्सनली
लेकिन फिर पढ़ा रहे हैं सोचो।
सर देखिए एक चीज मैं आपको मैं
ऐसा लगता है।
हाँ।
काट रहा हूँ, देखिए सिंपल सी चीज मैं ये मानता हूँ, जीवन में सक्सेस पाने के हजारों वेज हैं, IIT, NEET, IAS etcetera उनमें से कुछ वेज हैं, अगर इसमें नहीं तो और भी बहुत कुछ है दुनिया में एक्सप्लोर करने को, सक्सेस पाने को।
yes। हाँ।
और अभी आप बच्चों बहुत छोटे हो तो आप जानते हो छोटी सी प्रॉब्लम से आप बहुत परेशान हो जाते हो, पर जीवन में अगर आप आज जैसे जहाँ पे हम बैठे हैं, हम लोग चीजें बैठ के देखते हैं तो हमको लगता है यार ये नहीं तो हम वो भी कर सकते थे, ये नहीं तो हम वो भी कर सकते थे। बच्चों जैसे जैसे लाइफ आगे बढ़ेगी ना, आपको और रास्ते दिखाई देंगे।
मल्टीपल
तो आपको देखो टेंशन नहीं लेना है, एक चीज ध्यान रखना, ये जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं ये आपकी नॉलेज तो टेस्ट करते ही हैं, नॉलेज से ज्यादा जानते हो टेस्ट क्या करते हैं कि आप स्ट्रेस को कैसे हैंडल करते हो, और स्ट्रेस को कैसे हैंडल किया जाता है, खुश रह के, अरे जो होगा देखा जाएगा, हम अपना हंड्रेड परसेंट देंगे, जो होगा देखा जाएगा। गीता में भी तो लिखा है, कर्म कर
<laughs>
फल की इच्छा
फल की चिंता मत कर।
और सर प्रेशर जब भी आए ना बेटा, तो you have to share that process with your parents, with your teacher, that's it. तुम्हें बोलना है तुरंत से अपने पेरेंट्स को बता देना है, भाई मैं टेंशन में जी रहा हूं।
हम्म।
मेरा भाई है छोटा सा, तो जब था, जब हम दोनों बच्चे थे, तो वो जब गुस्सा आता था ना तो हमेशा बोलता था मैं गुस्से में हूँ, किसी को पता भी है, <laughs> तो हमें पता भी नहीं होता था, मम्मी को बोलता था जाके मैं आज नाराज हूँ।
हम्म। हम्म।
तो बेटा ये चीज ना एक बचपना ऑलवेज लाइफ में रखो।
हम्म। क्या बात।
तुम्हें दिक्कत आया ना पेरेंट्स को बता दो, भाई मैं जेई के EXAM से ना परेशान हो गया हूँ, ये मास्टर से परेशान हो गया हूँ, समझ रहे हो
हम्म। हम्म। हम्म।
सही है।
बेटा?
मेरे से ही परेशान हो गए।
तो, तो मतलब तुम्हें शेयर करना है बेटा, अपने पेरेंट्स से और टीचर से।
हाँ। हम्म।
दोस्त से मत शेयर कर देना, कुछ सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, उल्टा परेशानी शुरू हो जाएगी।
हाँ। क्योंकि क्योंकि दोस्त भी वही सोच रहा है जो आप सोच रहे हो।
यस।
मतलब एक्चुअल में पूरे दिन में अपने को थोड़ा बहुत समय, जैसे पूरे दिन में नहीं तो वीक में एटलीस्ट थोड़ा बहुत समय इस चीज़ में लगाना चाहिए यार हम इंसान हैं, मेन चीज़ हम रोबोट नहीं बने हैं, इस मशीन नहीं बन के आए हैं कि हमें एक फिक्स लाइन फॉलो करना है।
तो बच्चों हम्म। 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 हम्म।
इंसानियत हर बार, मतलब मेरे ख्याल से कहते हैं ना कि कितने लाइफ के बाद में जाकर के इंसान मिल, को मिल, एक लाइफ मिलती है, बताओ, ए, एक
सही बात है। चौरासी लाख योनियों में जन्म लेने के बाद हम
हाँ सर,
इंसानियत मिलती है।
इंसान बने हैं।
सर ज्यादा स्पिरिचुअल है, सर को पता है ये सब चौरासी लाख मैंने भी सुना था।
तो मेरे ख्याल से ऐसी चीजें थोड़ा देखना चाहिए, नहीं एटलीस्ट मानना चाहिए कि इंसान बने हैं तो हमारे पास कुछ ना कुछ ऑप्शन होगा लाइफ में, हमारे लिए कुछ ना कुछ लिखा है।
ऑप्शन तो सर इतने होते हैं ना, इतने होते हैं ना ऑप्शन कि तुम बाद में यार मैं बोला ना कि तुम्हें लगेगा कि कितना बड़ा बेवकूफ थे तुम जब तुम जेईई NEET की तैयारी करते थे कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड का।
हम्म।
दुनिया बहुत खूबसूरत है, खुश होकर पढ़ना है, शेयर करना है अपने प्रॉब्लम को। तो एमएसएम सर हम लोग अब कंक्लूड करें क्या सेशन को?
तो बच्चों ओवरऑल बिल्कुल सर, तो देखो बच्चों बस फाइनल कंक्लूजन यही है कि देखो आराम से मस्त रहो, खूब पढ़ाई करो, खूब खुश रहो।
यस।
और जैसे स्टीव जॉब्स ने कहा है, आप जानते हो कि स्टीव जॉब्स कौन है, स्टे हंग्री स्टे फुलिश। आराम से जितना आप पढ़ सकते हो उतना पढ़ाई करो, जितना बचपन अपना आप मेंटेन कर सकते हो उतना बचपन मेंटेन करो, देखना सक्सेस तुम्हें मिलेगी। अगर आप आईटी की तैयारी कर रहे हो वहां सक्सेस नहीं मिली तो कहीं और मिलेगी, सक्सेस मिलेगी आपको जरूर। बच्चों आज के सेशन में आपको अपने बहुत सारे प्रॉब्लम्स के आंसर मिले होंगे और साथ में हमारे जो मस्त मस्त संकल्प भारत के फैकल्टीज हैं आपकी सारी प्रॉब्लम्स को उन्होंने लिया होगा। लेकिन अगर अभी भी आपको लगता है कि कुछ आपके क्वेश्चंस हमने नहीं लिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। और साथ में अगर आपको लगता है ऐसे सेशंस हमें और लेके आने चाहिए तो आपको नीचे कमेंट करना होगा संकल्प विद अ दिल। तो जैसा कि आप जानते हो कि हमेशा जीवन में ध्यान रखना है, स्टे हंग्री स्टे फुलिश। जितना मेहनत हो सकता है उतना मेहनत करो, जितना पढ़ सकते हो उतने पढ़ो, लेकिन अपना बचपन जरूर मेंटेन करो। मिलते हैं बच्चों बहुत ही जल्दी इसी चैनल पे इसी प्लेटफॉर्म पे। तब तक के लिए जय बाबा की, bye bye, love you all.